दोस्तों, इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया हुआ था जो आरटीपीएस बिहार है बिहार के नाम से था, जिसमें आप जातीय आवासीय आय को ऑटोफिल के माध्यम से इस्तेमाल कर सकते थे और उसमें जो है आपका सेशन आउट का इशू नहीं आता था। बहुत लोगों ने बोला कि भैया हमको इंस्टॉल करने में दिक्कत आ रही है। एक्चुअली दिक्कत क्यों आ रही थी कि हमने उसको ओपन फाइल दिया हुआ था, यानी कि इसको असेंबल नहीं किया गया था। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि इसको सेटअप में कैसे कन्वर्ट करते हैं और किस तरीके से इसको हम कर सकते हैं। तो यही आज हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो दिक्कत आ रही थी क्योंकि इसमें काफ़ी सारे फाइलें होती हैं, तो हमारे भाइयों को कंफ्यूजन हो रहा था कि भैया हम इसमें से कौन सा फाइल को बार बार यूज करें कि ये रन करेगा। तो जनरली जिनको पता है तो वो ई फाइल को यहाँ पे रन करते हैं, बाकी जिनको नहीं पता है तो कोई सा भी फाइल वो एक एक करके करते हैं, तो काफी उनको बोरिंग सा लगता है। तो थोड़ा सा ये थोड़ा इशू आ रहा था, तो हमने बोला कि सेटअप रेडी करते हैं, भाइयों लोगों को देते हैं। तो सबसे पहले इनको क्या करेंगे, क्लोज करेंगे। उसके लिए हमें एक सॉफ्टवेयर की जरूरत होती है, तो सॉफ्टवेयर हम यहाँ ओपन करेंगे। आप यहाँ पे स्क्रिप्ट लिख के भी कर सकते हैं और मैनुअली आप इसमें कर भी सकते हैं। तो कैसे करना है, यहाँ पे हमको न्यू स्क्रिप्ट लेना है, यहाँ पे इसको नो करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे क्या करना है, आपको जो भी आपका जो एप्लीकेशन का नाम यानी कि सॉफ्टवेयर का नाम होगा वो आप यहाँ पे डालेंगे। हमने यहाँ पे डाल लिया है। वर्जन में आपको जो भी रखना है वो रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पहला ही सेटअप बना रहा हूँ तो वन पॉइंट जीरो यहाँ पे कर देता हूँ। बाकी इसको बाय डिफॉल्ट इसको आप रहने दे सकते हैं। आपकी अगर नीड है, अगर आप भी इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो अपने जरूरत के अनुसार यहाँ पे फिल कर सकते हैं। मैं नेक्स्ट करूंगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि भैया कि जो इंस्टॉलेशन कर रहे हैं वो जाकर के डायरेक्ट सी ड्राइव में जाकर के प्रोग्राम फाइल में हो तो बाय डिफॉल्ट इसको छोड़ देंगे, नहीं तो कस्टम करना चाहते हैं तो कस्टम कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सी का जो फोल्डर है, सी ड्राइव का फोल्डर, मैं उसमें कराना चाहता हूँ। बाकी आप चाहते हैं कि इंस्टॉलेशन टाइम में भी इसका जो है लोकेशन को चेंज कर सके तो यहाँ पे अलाउ पे रखेंगे। अगर नहीं चेंज करवाना चाहते हैं तो इसको यहाँ पे अलाउ पे से अनटिक कर देंगे। मैंने अनटिक कर दिया है। नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद जहां पर भी आपका सेटअप होगा वहां जाएंगे और मेन फाइल को यहाँ पे आपको ब्राउज करना रहेगा, यानी कि सेटअप फाइल को। तो हम यहाँ आरटीपीएस फोल्डर में जाते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे हमने मेन फाइल को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद उस फोल्डर में जितने भी फाइलें होंगी उस फाइल को यहाँ पे ऑल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ओपन कर देंगे। ये सारे सेलेक्ट हो गए। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको फिर जाना है, आपको फोल्डर सेलेक्ट करना पड़ेगा। जिस फोल्डर में वो था फाइल, यानी कि आरटीपीएस के नाम से वो फोल्डर बना हुआ था, उस फोल्डर को ही आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो जहाँ पर भी आपका ये फाइल है वहाँ ब्राउज करेंगे इसको। ठीक है, हमने ब्राउज किया और यहाँ पे सेलेक्ट करके ओके कर दिया। आप यहाँ से पूछेगा तो यहाँ पे यस करेंगे इसको और यहाँ पे हमने नेक्स्ट कर लिया। इसको R T P S V R ही रखेंगे, जैसा का वैसा ही रखेंगे। नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे अगर आप शॉर्टकट बनाना चाहते हैं तो इसको वैसे ही रहने देंगे। आगे चलेंगे। अगर कोई लाइसेंस के लिए आपको कोई गाइडलाइन या कुछ ऐसा देना है तो यहाँ पर आप इसको दे सकते हैं। बाकी मैं नहीं देने वाला हूँ तो मैं इसको नेक्स्ट कर लूंगा। इसको भी बाय डिफॉल्ट रहने दूंगा। आगे इसको इंग्लिश पे ही रखना है क्योंकि हमारा सारा इंग्लिश में ही है। और यहाँ पे आपको जहाँ पर भी इस फाइल को चाहिए होगा वो लोकेशन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जहाँ पर भी आप इसको सेव कराना चाहते हैं आउटपुट लेना चाहते हैं उस लोकेशन को सेलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पे डायरेक्ट जो है यहाँ पे डाउनलोड फाइल ड्राइवर में अपना कोई फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको जो भी फ़ाइल का नाम देना होगा वो दे सकते हैं। मैंने फ़ाइल का नाम दे दिया है। इसका आइकन अगर आप कोई लगाना चाहते हैं तो आइकन लगा सकते हैं। मैंने डेस्कटॉप पे रखा हुआ है, डेस्कटॉप पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आप पासवर्ड चाहते हैं कि मैं इसमें पासवर्ड लगाऊं, इंस्टॉल होते समय वो पासवर्ड भी उसमें मांगे तो लगा सकते हैं, बाकी इसको बाय डिफ़ॉल्ट छोड़ सकते हैं। तो मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट ही छोड़ने वाला हूँ। मैं नेक्स्ट करूंगा, यहाँ पे इसको यस करूंगा, यस करूंगा, पे मैं इसको नो करूंगा। यहाँ पे आप जाएंगे तो प्ले पे जाएंगे और यहाँ पे इसको क्या करेंगे, नो। आपका जो देखेंगे यहाँ पे सेटअप बनना तैयार हो गया है। एक से डेढ़ मिनट लेगा, बाकी आपके सिस्टम के परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है। तो हम यहाँ थोड़ा वीडियो को फास्ट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जो है यहाँ पे रेडी हो गया है। इंस्टॉलेशन के लिए भी यहाँ पे आपको रेडी होके आ गया है। तो हम यहाँ पे यस करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम डेस्कटॉप पे इसका आइकन बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे टिक लगा देंगे, नेक्स्ट करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। हमारा उस सी ड्राइव में जाकर के ये इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे आपको लोकेशन भी देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, जहाँ पर ये इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल होने के बाद इसको आप लॉन्च करना चाहते हैं तो यहाँ डायरेक्ट लॉन्च कर सकते हैं। इस तरीके से आएगा। इसमें जो भी आपका दिया गया होगा वो आप यहाँ से डालेंगे, इसको लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद नीचे में इसका इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आप क्लिक करके इसको खोल करके देखेंगे कि ये आपका काम कर रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर काम नहीं कर रहा होता तो ये आपका ओपन नहीं होता। यहाँ पे हमने सफलतापूर्वक इसको जो है असेंबल कर लिया है, बाकायदा एक सेटअप में ये रेडी हो गया है। तो हम इसको लोकेशन पे जाते हैं और देखते हैं किस तरीके का हमारा सेटअप रेडी हुआ है। तो हमने यहाँ पे ड्राइव सेलेक्ट किया था डायरेक्ट, तो यहाँ पे आएंगे तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने आरटीपीएस बिहार के नाम से हमने बनाया हुआ था, तो यहाँ पे हमारा ये रेडी होके आ। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो की जानकारी आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रही होगी। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।